photoshop के आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं। आप देख सकते हैं कि प्रॉब्लम सबके साथ आ सकती है। हमने एक फ़ोटो लिया है जिसमें आप देख सकते हैं कि जो स्टेपल किया हुआ हिस्सा है वो भी फ़ोटो के साथ आ गया है। इसको हम कैसे हटाएंगे फ़ोटो से, इसको हम कैसे रिमूव करेंगे। साथ में आप यहाँ इस फोटो के अंदर देख सकते हैं कि बहुत सारे फेस के ऊपर से दाग धब्बे दिखाई दे रहे हैं, पिंपल्स दिखाई दे रहे हैं। इसको हम फोटो से कैसे हटाएंगे, तो यही आज के वीडियो में हमारा टास्क है कि ये फ़ोटो में हम वर्क कैसे करेंगे, यानी हमको इस फ़ोटो से इस पिन वाले हिस्से को, आल पिन या जो स्टेपल किया हुआ हिस्सा, इसको हटाना है, साथ में दाग धब्बे को भी अपने फ़ोटो से हटाना है। तो ये काम हम कैसे करेंगे, आज के वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम आपको यहाँ पे एक आसान तरीका बताते हैं कि आप इसको कैसे करते हैं। तो मैं इस फ़ोटो को सबसे पहले थोड़ा सा क्रॉप कर लेता हूँ ताकि फॉर्म का पूरा हिस्सा आ गया। तो मैं केवल इस हिस्से को काट लेता हूँ और काटने के बाद इसको थोड़ा सा आप जूम कर लीजिएगा। जूम करने के लिए आपको हम पहले बता चुके हैं, आपको यहाँ प्लस साइन पे क्लिक करना है, जूम इन पे, और यहाँ से फ़ोटो की साइज़ को थोड़ा सा आप यहाँ पे बड़ा कर लीजिएगा। इसके पहले हम बता दें कि अगर आपने हमारा photoshop के सभी टूल्स का वीडियो अगर नहीं देखे हैं तो इसका वीडियो लिंक आपको इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाके भी देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि हम इस पिन वाले हिस्से को कैसे हटाएंगे। तो पहला मेथड आप सीख लीजिए, इसके बाद हम दूसरा तरीका भी आपको एक और बताएंगे कि आप ये काम कैसे करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आप देख सकते हैं आई ड्रॉपर टूल दिया गया है, इस टूल को सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद हम एक और आसान तरीका आपको बताने वाले हैं। हमने कहा इस टूल को सिलेक्ट करने के बाद आपको बैकग्राउंड वाले हिस्से पे क्लिक करना है, जहां से ये क्या करेगा, वहां से कलर को उठा लेगा, यानी इस यहाँ के बैकग्राउंड कलर को ये क्या करेगा, Foreground कलर में पहुंचा देगा। और Foreground कलर के अंदर जब ये कलर आ गया, आप देखिए जाए, अगर हम फेस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ का कलर जो है, फेस का कलर Foreground कलर के अंदर आ गया है। तो मुझे क्या करना है कि इस बैकग्राउंड से इसको मैच करना है। तो आपको सबसे पहले बैकग्राउंड पे क्लिक करना है ताकि ये कलर Foreground के अंदर आ जाए। अब जब ये Foreground कलर के अंदर आ गया है तो आपको ब्रश टूल का इस्तेमाल करना होगा। ब्रश टूल पे आप क्लिक करेंगे और ब्रश टूल की साइज़ को आप यहाँ से निश्चित कर लीजिए कितना बड़ा आपको ब्रश रखना है। ऑप्शन बार में जाके इसका मोड कितना होगा, इसकी ओपेसिटी कितनी होगी, और फिर फोटो के ऊपर आकर इस तरह आप माउस को जब ड्रैग करेंगे तो आपके बैकग्राउंड से क्या होगा, पूरी तरह मैच कर जाएगा। ये पहला मेथड होगा जो आप फोटो से इस तरह के हिस्से को आप फोटो से हटा सकते हो। ये पहला तरीका होगा जो आप ये काम कर सकते हो। एक और आसान तरीका हम आपको बताने जा रहे हैं इस काम को करने के लिए। अंडू कर लेते हैं। इसके बाद एक और आसान तरीका हम आपको बताने जा रहे हैं जो आप फोटो से इस तरह के भाग को आप हटा सकते हो पूरी तरह से।
तो इसके लिए आप देख सकते हैं ब्रश टूल के लेफ्ट हैंड में Healing Brush टूल का ऑप्शन दिया गया है। Healing Brush टूल क्या करता है कि फोटो में एक जैसे कलर को या एक जैसे भाग को दूसरी जगह हिलअप करने का या फिल करने का काम करता है। अगर आप इस टूल को सिलेक्ट करते हो तो सिलेक्शन करने के बाद आपको ब्रश की साइज़ को यहाँ से निश्चित करना है, कितना बड़ा ब्रश आपको यहाँ फोटो के अंदर लेना है, यूज़ करना है, इसकी हार्डनेस को और इसकी स्पेसिंग को आप यहाँ पे सेट करेंगे। सेट करने के बाद सोर्स पिक्सल का चुनाव करने के लिए कीबोर्ड से आपको अल्ट बटन को प्रेस करना है। आप वहीं पे जहाँ पे आपने इस पिन वाले हिस्से को रखा हुआ है उसी के नीचे वाले हिस्से में आप जो है क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप उस हिस्से पे क्लिक करेंगे जहां पे आप इसको फिल करना चाहते हो। तो इस तरह आप क्लिक करते जाएं और उस हिस्से पे फिलअप करते चले जाएं जहां पे आप इस पिन वाले हिस्से को पूरी तरह हटाना चाहते हो। तो इस तरह इस तरह भी आप क्या कर सकते हैं, अपने फ़ोटो से जो है इस पिन वाले हिस्से को पूरी तरह से क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये हिस्सा फ़ोटो से पूरी तरह से जो है जो पिन वाला हिस्सा था वो फोटो से पूरी तरह गायब होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस तरह हम फोटो के अंदर इस भाग को जो है पूरी तरह से पिन वाले हिस्से को पूरी तरह से हटा सकते हैं। तो इस तरह आप देख सकते हैं कि पिन वाला हिस्सा पूरी तरह से हट गया है। इसी तरह हमने आपको बताया कि अगर आप इस फोटो के अंदर जो पिंपल्स दिखाई दे रहे हैं, जो दाग धब्बे दिखाई दे रहे हैं, इसको हटाने के लिए भी आप Healing Brush टूल का इस्तेमाल करेंगे। Healing Brush टूल क्या करता है, फोटो के एक जैसे पिक्सल को जहां पे आपको दिखाई दे रहा है उसको दूसरी जगह भरने का काम करता है। तो इसके लिए भी आपको क्या करना है, इस टूल को सिलेक्ट करने के बाद ब्रश टूल से इसकी ब्रश की साइज़ को निश्चित करना है कि कितना बड़ा ब्रश आपको रखना है। और फिर सोर्स पिक्सल का चुनाव करने के लिए आपको बता दें कि अल्ट के साथ वहीं पे आप फोटो के जस्ट साइड में भी आप अल्ट के साथ क्लिक करिएगा, अल्ट के साथ क्लिक करिएगा, सोर्स पिक्सल सेलेक्ट कर लेगा। फिर उस हिस्से पे जाके आप क्या करेंगे, जहां दाग धब्बा आपको दिखाई दे रहा है वहां पे क्लिक करते जाएंगे, फोटो से वो दाग धब्बे क्या हो गए, हटते चले जाएंगे। आप देखिए यहाँ पे क्लिक करें और इस तरह फोटो से पूरी तरह दाग धब्बे को आप क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो। तो ये विकल्प होगा। आप देख सकते हैं कि फोटो से कील मुहासे दाग धब्बे को हटाना हो, और हमने अभी बताया है कि इस फोटो में हमने आपको जो स्टेपल किया हुआ हिस्सा था उसको हटाने के लिए भी हमने आपको बताया कि आपको कौन सा टूल यूज़ करना है। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।